Hello friends, welcome to Meetus Kitchen. Friends, आपके लिए लाई हूँ मैं ये डार्क फैंटेसी बिस्किट से बनने वाली बहुत ही अमेजिंग, बहुत ही आसान सी रेसिपी। अगर रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर ज़रूर करिएगा। तो ये देखिए, एक पैकेट में से मैंने निकाले हैं सिक्स पीस ऑफ बिस्किट। आप टेन रुपीज़ वाला कोई भी चॉकलेट बिस्किट भी यहाँ यूज़ कर सकते हो, जैसे कि ओरियो ले लीजिए दस रुपये वाला, या डार्क फैंटेसी भी आप छोटे वाला पैक यूज़ करके ये रेसिपी बना सकते हैं। अब यहाँ पर हमें क्रीम को अलग कर लेना है, तो बिस्कुट को साइड से खोल के इस तरीके से सारे बिस्किट में से क्रीम निकाल कर अलग रख लेती हूँ मैं। और ये देखिए, अब मैंने मिक्सी का जार ले लिया है। जार में बिस्किट को इस तरीके से तोड़ के डालेंगे और इसे हमें बिल्कुल फाइन ग्राइंड कर लेना है। इसका पाउडर बनाकर तैयार कर लेते हैं। तो देखिए, बिस्किट का पाउडर बनकर बिल्कुल तैयार है। इसे एक बाउल में निकाल लेते हैं। और अब मैं चॉकलेट बनाने के लिए लूँगी चॉकलेट स्प्रेड। ये चॉकलेट स्प्रेड हेज़लनट का है फ्रेंड्स। आप यहाँ पर घर पे बना हुआ चॉकलेट स्प्रेड भी यूज़ कर सकते हैं। इसकी रेसिपी मैं आपके साथ शेयर कर चुकी हूँ। दो चम्मच जितना चॉकलेट स्प्रेड मैंने यहाँ डालकर एक डो जैसा बना लिया है। इस तरीके का हमें स्मूथ डो बना लेना है और अब हम इसे रेस्ट के लिए रख लेते हैं। यहाँ तब तक जो हमने क्रीम अलग की थी उसे एक कटोरी में निकालेंगे और इसे स्मूथ कर लेंगे। और स्मूथ करके आपको एक फ्लोइंग कंसिस्टेंसी से बनानी है, तो उसके लिए मैं थोड़ा सा मिल्क यूज़ करूँगी। पहले एक चम्मच से ही आप इसे अच्छे से थोड़ा मिक्स कर लें और उसके बाद थोड़ा थोड़ा करके इसमें दूध ऐड करें और फिर एक फ्लोइंग कंसिस्टेंसी में से बना लें। तो यहाँ पे देखिए, दो दो ड्रॉप करके मैं इसमें दूध डाल रही हूँ और लगभग आधा चम्मच के जितना दूध डाल के आपको इसे अच्छे से मिक्स करके फेंट लेना है। और अब देखिए, यहाँ मैंने एक बोर्ड ले लिया है, इस पर एक एल्यूमिनियम फॉइल लगा लिया और उसके बाद हमने जो डो बनाकर तैयार किया था इसे अच्छे से स्मूथ करके यहाँ हम हल्का सा बेल लेंगे। थोड़ा मोटाई में बेलेंगे क्योंकि जो हम अपनी चॉकलेट बनाने वाले हैं वो किसी बिना कुकी कटर के या फिर बिना किसी और मोल्ड यूज़ किए हुए बना रहे हैं। तो यहाँ मैंने एक ढक्कन लिया है, कोई भी नॉर्मल ढक्कन लेके आप इस तरीके से राउंड राउंड शेप में चॉकलेट काट सकते हैं। और कोई भी ढक्कन लीजिए, जैसे मैंने यहाँ दवाई का ढक्कन लिया है और आप यहाँ पर घर में कोई भी बॉटल हो उसका खाली ढक्कन यूज़ कर सकते हैं। तो ये देखिए, इस तरीके की मैं थोड़ी सी मोटी मोटी चॉकलेट्स बना रही हूँ और ये यकीन मानिए बहुत ही अमेजिंग बनती है क्योंकि हमने इसे हेज़लनट के साथ बनाया है तो इसका टेस्ट इतना अमेजिंग आएगा कि जो भी इस चॉकलेट को खाएगा वो खाता ही रह जाएगा फ्रेंड्स। तो देखिए, जो बचा हुआ डो था उसे मैंने फिर से इकट्ठा कर लिया और फिर से हम इसे रोल कर लेंगे और फिर से हम इस तरीके से छोटे छोटे चॉकलेट्स इसमें से निकाल लेते हैं।
तो ये एक बहुत आसान तरीका है जिनके पास कंपाउंड नहीं है, जिनके पास डेयरी मिल्क chocolate नहीं लाना चाहते या घर से घर में बच्चों के लिए चॉकलेट्स बना कर रखना चाहते हैं, बच्चे बहुत ज़्यादा chocolate डिमांड करते हैं, तो आप इस तरीके के बिस्किट chocolate बनाइए जो कि इतने अमेजिंग होंगे, बहुत टेस्टी लगेंगे, यकीन मानिए। तो आप ज़रूर ट्राई करिएगा ये रेसिपी। और देखिए यहाँ मैंने इस तरीके के सारे राउंड्स काट कर तैयार कर लिए हैं। और जो हमने वाइट क्रीम को के जो बिस्किट की क्रीम थी उसे मेल्ट किया था, उससे मैंने कोन में भर लिया है। और उसको देखिए हमने इस तरीके से अपनी chocolate को गार्निशिंग के लिए यूज़ किया है। इस तरीके से साइड में हम इस तरीके से गार्निश कर लेते हैं और ऊपर से शुगर स्प्रिंकल लगा देंगे। यहाँ पर मैं देखिए एक क्विट भी लिख रही हूँ, तो आप इससे अगर अपने बच्चों के लिए कोई मैसेज लिखना चाहते हैं तो भी chocolate के ऊपर लिख सकते हैं इजीली। और आप बर्थडे के लिए अगर बना रहे हैं तो वो भी लिख सकते हैं। और आप इस तरीके से अपना फीलिंग भी एक्सप्रेस कर सकते हैं इस chocolate को बना के। तो वैलेंटाइन डे के लिए भी ये बहुत इजी और अमेजिंग रेसिपी है जिसका कोई खर्चा नहीं है। ये सामान इजीली घर में मिल जाते हैं और मेहनत तो बिल्कुल नहीं है। सिर्फ दो मिनट में बिना गैस चलाए, बिना किसी झंझट के आप ये चॉकलेट्स बना सकते हो। तो इसी तरीके से मैं सारी चॉकलेट्स को गार्निश कर लूँगी। पाँच से दस मिनट के लिए फ्रिज में सेट होने के लिए रख दीजिए या फिर रूम टेम्परेचर पे रखिए, तभी भी सेट हो जाती है थोड़ी देर में ही। तो देखिए सभी जो चॉकलेट्स हैं उन पे हम थोड़ा थोड़ा स्प्रिंकल लगा देंगे। और ये वाले स्प्रिंकल अगर आपके पास नहीं है तो आप मार्केट से जेम्स लाकर वो भी लगा सकते हो, उससे भी chocolate बहुत सुंदर लगेगी। नहीं तो बिना किसी और डेकोरेशन के आप ऐसे भी अपने लव वन के लिए ये chocolate बनाकर उसको गिफ्ट कर सकते हो। तो बहुत अमेजिंग है, अपने हाथों से बना हुआ ये टेस्टी चॉकलेट्स आप अपने बच्चों के लिए बनाइएगा। और आप इस तरीके से chocolate बनाकर मेरे साथ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। बिल्कुल सिंपल, बिल्कुल आसान तरीके से ये Homemade chocolate तैयार हो गई हैं। और फ्रेंड्स यकीन मानिए मेरे यहाँ तो ये पाँच मिनट में ख़त्म भी हो गई, बनाते ही मेरे बेटे ने सारी ख़त्म कर दी। तो आप भी ज़रूर बना के देखिएगा। और देखिए कितनी अमेजिंग क्यूटी पाई chocolate है। इसे आप ये रेसिपी को शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के।